हेलो दोस्तों, कंपटीशन क्रैकर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और ये एलटी प्रिपरेशन का सेकंड लेक्चर है। और अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देखिए, फिर इसको देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन से। As we go from species to kingdom a taxonomical hierarchy the number of common characteristic. कहने का मतलब यह है कि जैसे हम स्पीसीज से किंगडम की ओर जाते हैं तो जो टैक्सोनॉमिकल हायरार्की में अगर हम स्पीसीज से किंगडम की ओर जाते हैं तो जो कॉमन करेक्टर है वो बढ़ते हैं या घटते हैं, मतलब कॉमन करेक्टर में क्या प्रभाव पड़ता है, वो डिक्रीज होते हैं, इंक्रीज होते हैं, सेम रहते हैं या इंक्रीज और डिक्रीज होते हैं। तो इसका आंसर है कि वो क्या हो जाते हैं, डिक्रीज हो जाते हैं। क्यों होता है? जैसे हम किंगडम से अगर स्पीसीज की ओर जाते हैं, आपको पता है किंगडम सबसे ऊपर होता है, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species होता है। तो ऊपर से जब नीचे को जाते हैं तो कॉमन करेक्टर क्या हो जाते हैं, बढ़ जाता है। लेकिन अगर हम नीचे से ऊपर की ओर जा रहे हैं, स्पीसीज टू किंगडम जा रहे हैं, तो कॉमन करेक्टर क्या हो जाते हैं, घट जाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा फिफ्टीन का, विल डिक्रीजेस। अब अगला क्वेश्चन है sixteen question, which of the following suffix use for the unit of classification in plants indicate a taxonomic category of family. इसमें से कौन सा सफिक्स है जो प्लांट की क्लासिफिकेशन में फैमिली को बताता है, ठीक है, फैमिली को बताता है, यानी कि फैमिली के पीछे क्या लगता है प्लांट के केसेस में। एक्चुअली फैमिली के पीछे लगता है आपका, जो फैमिली के पीछे लगता है इसका आंसर है ए सी ए ई, ए सी ए ई, ये फैमिली, फैमिली पे लगता है प्लांट के। ए एल से जो होता है प्लांट के ऑर्डर पे लगता है और ओ एन ई जो होता है क्लास पे लगता है। और जो ये ए ई है, ये जो ए ई है ये लगता है आपका, जैसे हम किंगडम लिखेंगे तो प्लांट के इसमें प्लांटी लिखेंगे तो ए ई लग जाएगा उसके पीछे, तो ये क्या होगा, किंगडम में लगता है प्लांट के, ठीक है। तो सोलह के बाद सत्रह पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है द टर्म सिस्टमेटिक्स रेफर्स टू। जो टर्म है सिस्टमेटिक्स वो क्या बताता है, किस चीज़ को बताता है। आपको एक चीज़ बताते चलो, जो सिस्टमेटिक्स होता है, सिस्टमेटिक्स का मतलब होता है कि जो हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म है जितने भी पृथ्वी पे, उनकी इवोल्यूशनरी हिस्ट्री क्या रही है, ठीक है। या हम कह सकते हैं कि जितने हमारे अर्थ पे प्रेजेंट एनिमल्स हैं वो आपस में किस तरह से अट्रैक्ट हैं, इंट्रैक्शन करते हैं या उनमें क्या क्या रिलेशनशिप है, उसकी जो स्टडी करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, सिस्टमेटिक्स कहते हैं। तो इसके केसेस में पहला है indication of the study of organ systems, indication and preservation of the plant and animal, ये diversification kinds of the organism and their relationship, और study of habitat of organism and their classification. तो इसका आंसर होगा diversity of kingdom of organism and their relationship, ठीक है। अठारहवां है आपका जीनस रिप्रेजेंट। जीनस क्या रिप्रेजेंट करता है?
ठीक है, एन इंडिविजुअल ऑफ प्लांट और एनिमल, बी है आपका अ कलेक्शन ऑफ प्लांट और एनिमल, या सी है आपका group of close related species of plant and animal, या नन ऑफ दिस। तो इसका आंसर है group of closely related species of plant of animal, इसी को हम जीनस कहते हैं। कहने का मतलब ये है, जैसे हम, हमें पता है कि जो टैक्सोनॉमिकल हायरार्की है उसमें kingdom, phylum, class, order, family, genus और स्पीसीज होता है। तो बहुत सारे स्पीसीज मिलके क्या करेंगे, जीनस को बनाएंगे। बहुत सारे जीनस मिलके फैमिली को, बहुत सारे फैमिली मिलके ऑर्डर, ऑर्डर के बाद ऑर्डर क्लास को बनाता है, क्लास फाइलम को बनाता है, और बहुत सारे फाइलम मिलके किंगडम को बनाता है। अब हमसे पूछा गया कि जीनस क्या, क्या रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि जीनस कब बनेगा, जब बहुत सारी स्पीसीज आपस में मिलेंगे तो group of species form the genus. बहुत सारी ग्रुप जो होंगे स्पीसीज के मिलके वो जीनस को बनाते हैं, इसलिए हमने स्पीसीज वाला ये वाला टिक किया है। ठीक है, अब उन्नीसवां आता है आपका the taxonomic unit phylum in the classification of animal is equivalent to the hierarchical level in classification of the plant. इसमें कहने का मतलब यह है कि जो टैक्सोनॉमिकल यूनिट फाइलम होती है, जो हम एनिमल के केसेस पे कहते हैं, फाइलम कहते हैं, तो उसी के इक्विवेलेंट प्लांट के केसेस में, हायरार्किकल लेवल पे प्लांट के केसेस में उसे हम क्या कहते हैं, क्लास कहते हैं, ऑर्डर कहते हैं, डिवीजन कहते हैं या फैमिली कहते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा डिवीजन। जैसे हम फाइलम लिखते हैं एनिमल के केसेस में, लेकिन प्लांट के केसेस में फाइलम ना लिख के डिवीजन लिखा जाता है, लेकिन ये दोनों क्या है, इक्विवेलेंट है, एक ही चीज़ होती है। ठीक है, बीसवां होता है आपका the botanical garden and zoological park है। बॉटनिकल गार्डन और जूलॉजिकल पार्क में क्या होता है, collection of endemic living species होती हैं। बी है आपका कलेक्शन होता है एक्सोटिक लिविंग स्पीसीज का। सी है आपका कलेक्शन होता है endemic and exotic living species का। डी है आपका कलेक्शन होता है ओनली वन लोकल प्लांट्स और एनिमल्स का। तो जो बॉटनिकल गार्डन या जूलॉजिकल पार्क होते हैं उसमें हम सिर्फ एंडेमिक लिविंग स्पीसीज को ही नहीं रखते हैं और ना ही हम एक्सोटिक ही स्पीसीज को रखते हैं, हम उसमें एंडेमिक और एक्सोटिक दोनों ही लिविंग स्पीसीज को वहाँ पे को रखते हैं। तो इसका आंसर सी सही हो जाएगा। इक्कीसवां है आपका taxonomical key is one of the taxonomical tools in identification classification of the plants and animal. It is used in the preparation of. जो टैक्सोनॉमिकल की जो होती है उसको हम टैक्सोनॉमिकल टूल कहते हैं, जो हमें किसी भी प्लांट या एनिमल्स के आइडेंटिफिकेशन और उसके क्लासिफिकेशन में हेल्प करती हैं टैक्सोनॉमिकल की में। तो ये क्या प्रिपेयर करने के लिए काम आती है, टैक्सोनॉमिकल की हमें क्या हेल्प देती है। ठीक है, ये पहला कह रहा है monograph, flora, both A and B या नन ऑफ दिस। एक्चुअल में क्या होता है कि जो टैक्सोनॉमिकल की होती है हमारी वो मोनोग्राफ में भी हेल्प देती है और फ्लोरा में भी हेल्प देगी। इसके बेसिस पे हम क्या करते हैं, किसी भी प्लांट या एनिमल्स का क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसको क्लासीफाइड कर सकते हैं, ठीक है, उसका नाम रख सकते हैं। तो उसमें मोनोग्राफ भी आता है और फ्लोरा भी आता है। एक्चुअल में मोनोग्राफ का मतलब होता है कि जब हम कहीं किसी ज्योग्राफिकल एरिया में जब किसी एक ही प्लांट की स्टडी करें, जैसे हमने मैंगो की करी, that is called the monograph. अगर फ्लोरा की बात करें तो अगर हम जिस जियोग्राफिकल एरिया में स्टडी कर रहे हैं वहाँ हम सारे प्लांट्स की स्टडी करेंगे, इसी को हम क्या कहते हैं, फ्लोरा कहते हैं। तो इसमें दोनों होंगे, बोथ ए एंड बी इसका आंसर होगा।
देन उसके बाद है बाईसवां, all living organism are linked one another because. ये कह रहा है कि सारे ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, क्यों जुड़े हुए हैं इसके बारे में हमें बताना है। पहला है इसका they have common genetic material of the same type, उनके पास सेम जेनेटिक मटेरियल होता है सेम टाइप का, या वो कॉमन जेनेटिक मटेरियल होता है लेकिन वेरिंग डिग्री में होता है, या उसके पास सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन सेम है। तो पहला अगर हम देखें कि उनके पास कॉमन जेनेटिक मटेरियल और सेम टाइप का होगा तो वो क्लोन हो जाएंगे, ऐसा होता नहीं है, हम डिफरेंट होते हैं सब एनिमल्स, ठीक है। They share common genetic material, उनके हाँ शेयर करते हैं कॉमन जेनेटिक मटेरियल, लेकिन उनकी डिग्री जो होती है अलग अलग होती है, ठीक है, डिग्री में भिन्नताएं देखने को मिलती है। यही इसका सही आंसर है। तेईसवां होता है आपका which of the following is define defining characteristic of living organism. इसमें ये कह रहा है कि कौन सा ऐसा करेक्टर है जो लिविंग ऑर्गेनिज्म का जो हम डिफाइन कर सकते हैं। इसमें पहला ग्रोथ, दूसरा है एबिलिटी टू मेक साउंड, तीसरा है रिप्रोडक्शन, चौथा है response to external stimuli. Actual में इसका एनसीईआरटी में जो आंसर दिया गया वो है रिस्पॉन्स टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँ, एक्चुअल में ग्रोथ ग्रोथ को भी डिफाइन किया जा सकता है और रिप्रोडक्शन को भी डिफाइन किया जा सकता है। एक्चुअल में जो डिफाइनिंग करेक्टर होता है वो कौन कौन से होता है कि जो हम प्रतिक्रिया देते हैं किसी भी स्टिमुलस के प्रति, वो ग्रोथ हो गई दूसरी, उसको भी हम क्या कहते हैं डिफाइनिंग करेक्टर मानते हैं। रिप्रोडक्शन की एबिलिटी वो भी होती है, मेटाबॉलिक मेटाबॉलिज्म जो होता है उसको भी डिफाइनिंग करेक्टर में आता है, ब्रीथ होता है उसको भी मान सकते हैं, ठीक है, हेमोस्टेसिस ये भी क्या है एक डिफाइनिंग करेक्टर है। तो हम एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चलेंगे तो एनसीईआरटी में सही आंसर दिया है रिस्पॉन्स टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई, तो यही सही होगा। चौबीसवां है आपका what does I C Z N stand. तो आई सी जेड एन का मतलब होता है international code of zoological nomenclature. I C Z N का मतलब होता है international code of zoological nomenclature. उसके बाद आता है आपका I C B N. I C B N क्या stand stands for, I C B N का क्या होता है international code of botanical nomenclature या Indian code of botanical nomenclature या Indian Congress of botanical biological names या biological congress sorry Indian Congress of botanical nomenclature. तो इसमें आंसर पहला सही है international code of botanical nomenclature. मैं आपको कुछ बताना चाहूँगी आई सी बी एन के बारे में। ये अब नाम दो हज़ार ग्यारह में वियना कोड के अकॉर्डिंग इसका नाम आई सी एन हो चुका है। इसका मतलब है international code of nomenclature for algae fungi and plants. अब नाम इसका ये है, लेकिन हमारी बुक्स जो एनसीईआरटी है उसमें आई सी बी एन ही का पूछा जाता है, तो international code of botanical nomenclature कहा जाएगा। लेकिन याद रखना दो हज़ार ग्यारह में इसका नाम चेंज हो चुका है, इसका नाम है international code of nomenclature for algae fungi and plantae, I C N कहते हैं इसको दो हज़ार ग्यारह के के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है लार्जेस्ट फेमस बॉटनिकल गार्डन जो है पूरे वर्ल्ड का कौन सा है। तो लार्जेस्ट बॉटनिकल गार्डन जो है पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा वो हम कहते हैं रॉयल बॉटनिकल गार्डन जो क्यू लंदन में है, इंग्लैंड में, उसको कहते हैं। फिर भारत का जो लार्जेस्ट गार्डन है, लार्जेस्ट बॉटनिकल गार्डन है वो है आपका बॉटनिकल गार्डन जो शिवपुर में है, इंडियन बॉटनिकल गार्डन जो शिवपुर में, हावड़ा, कोलकाता, वेस्ट बंगाल। एक्चुअल में ये इंडियन बॉटनिकल गार्डन का नाम है Acharya Jagdish Chandra Bose Indian botanical garden है इसका नाम, ठीक है। ये हावड़ा, कोलकाता, वेस्ट बंगाल में। उसके बाद है नेशनल बॉटनिकल गार्डन कहाँ है, इंडिया का जो नेशनल बॉटनिकल गार्डन है वो कहाँ है, लखनऊ, इंडिया में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस तरह से हमारी वीडियोस को देखते रहिए और हमको सपोर्ट दीजिए। Thank you.